सो, आप सभी के Compartment exam अब एंड हो चुके हैं और अब काम चल रहा है आपके कॉपी चेकिंग का। सो, आपके कॉपी चेकिंग हो रहे हैं फ्रेंड्स एंड और आप सभी का रिजल्ट लगभग फ्रेंड्स इस वीक में आने का चांसेस है। बट आपके रिजल्ट को लेकर आपको बहुत ज़्यादा टेंशन है कि आप पास होगे या नहीं होगे, क्योंकि आपका जो एग्ज़ाम का पेपर था वो बहुत ज़्यादा टफ था। Compartment exam का पेपर ऑलवेज बोर्ड एग्जाम का जो लेवल होता है उस लेवल का एग्जाम होता है। बट इस साल आप सभी के साथ फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा गलत हुआ है। आप सभी के पेपर्स बहुत ज़्यादा टफ आए हैं जो कि नहीं आने चाहिए। इसलिए सारे स्टूडेंट्स चाहते हैं कि उनके सारे सब्जेक्ट, जिस भी सब्जेक्ट में उनका पेपर हार्ड आया है उस सब्जेक्ट में मॉडरेशन पॉलिसी लगे। एंड होप सो फ्रेंड्स आप सभी का बात cbse तक पहुंचे एंड वो मॉडरेशन पॉलिसी लगाए, क्योंकि ये आपके फ्यूचर का सवाल है। पेपर हार्ड आए इसमें आपकी तो कोई गलती नहीं है। आपको ये पता है कि आपके एग्जाम का लेवल वही रहेगा जो बोर्ड एग्जाम के लेवल था, बट यहाँ पे क्वेश्चंस टफ आए हैं तो इसमें आपकी कोई गलती नहीं है। तो यहाँ पे cbse को मॉडरेशन पॉलिसी लगाना ही चाहिए। सो आप बात करते हैं फ्रेंड्स कि अगर आपके आपने एग्जाम में जो कुछ भी लिखा है वो आपको पता है कि आपने कितने मार्क्स तक का लिखा है, ठीक है। ये आइडिया होता है थोड़ा बहुत एंड आपको आइडिया होगा कितने मार्क्स तक मिनिमम मेरा आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे बात करते हैं class 10 का। class 10 के PASSING CRITERIA क्या है, तो उनको मिनिमम 33% स्कोर करने होते हैं बोथ प्रैक्टिकल एंड थ्योरी को मिलाकर, ठीक है। सो यहाँ पे मैंने आप सभी के लिए डिटेल्स इस तरह से बनाया है कि तो मान लीजिए कि आपका प्रैक्टिकल में अगर 20 मार्क्स आया है एंड अभी आप सभी लोगों ने एग्जाम दिया है, तो आपके थ्योरी में कितने आने चाहिए। आपके थ्योरी में अगर 13 मार्क्स आ जाते हैं वो इज इक्वल टू आपका 33 होगा। फिर आप अपने Compartment exam को क्लियर कर लोगे एंड आप आगे एडमिशन आराम से ले लोगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट, अगर आपको प्रैक्टिकल में 19 मार्क्स मिलते हैं तो थ्योरी में आपको 14 मार्क्स आने चाहिए, ठीक है। एंड अगर आपको प्रैक्टिक, प्रैक्टिकल में 18 मार्क्स मिले हैं तो थ्योरी में आपका 15 मार्क्स आने चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं तो मिनिमम फ्रेंड्स आपके थ्योरी में प्रैक्टिकल में मिनिमम आपके 15 नंबर तो सारे स्टूडेंट्स को मिल ही जाता है। पंद्रह, पंद्रह से 20 मार्क्स के अंदर में सारे स्टूडेंट का मार्क्स रहता ही है। शायद ही कोई स्टूडेंट्स होगा जिसका प्रैक्टिकल में 15 से कम नंबर या फिर 10 नंबर 5 नंबर होगा, बहुत कम केस है वैसा, ठीक है। अगर आपका 15 नंबर भी प्रैक्टिकल में आ जाता है फ्रेंड्स तो थ्योरी में देख लीजिए, थ्योरी में आपका अगर 18 भी आ जाए तो आप अपने Compartment exam को इजीली पास कर लोगे। सो आप देख लीजिए कि आपका थ्योरी में प्रैक्टिकल में कितना आया है। अगर इतना आया है तो प्लीज़ आप टेंशन थोड़ा कम लीजिए। अगर आपको आइडिया है कुछ कि मेरा 15-20 नंबर आ जाएगा तो फिर आप टेंशन इतना मत लीजिए। आप सभी को पता है, मुझे बहुत ज़्यादा आप सभी को टेंशन है अपने रिजल्ट का एंड होना भी चाहिए। तो यहाँ पे अगर आपको प्रैक्टिकल में 15 आए हैं तो थ्योरी में अगर 18 मार्क्स भी आ जाते हैं तो आपका काम चल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक स्टूडेंट्स का कमेंट भी था कि उनको 18 मार्क्स तक वो लिखे हैं अपने एग्जाम में तो वो पास होंगे या नहीं। सो फ्रेंड्स आप पास हो सकते हो, ठीक है, अगर आपका थ्योरी में एटीन आया है एंड प्रैक्टिकल में अगर फिफ्टीन आया है, फिफ्टीन से अगर कम मार्क्स होगा, फिर आपका अगर एटीन मार्क्स अगर आप लिखे हो तो आप पास नहीं हो पाओगे। अगर फिफ्टीन मार्क्स या फिफ्टीन मार्क्स से ज़्यादा है आपके प्रैक्टिकल में तो आप इजिली पास हो जाओगे, ठीक है। मिनिमम आपकी थ्योरी में अगर कम से कम टीचर को आप पे गुस्सा भी हो तो कम से कम वो आपको प्रैक्टिकल में दस नंबर तो देगा ही देगा। अगर दस नंबर भी दे देता है आपको तो आपको थ्योरी में लाना होगा सिर्फ ट्वेंटी थ्री। सो देख लीजिए, आपको सिर्फ ट्वेंटी थ्री मार्क्स ही लाना होगा। सो यहाँ से भी कुछ आपको आइडिया हो रहा होगा कि अगर आपको दस से बीस नंबर तक आपका मार्क्स आ जाए तो आप इजीली अपने एग्जाम को पास कर लोगे। सो टेंशन लीजिए, बस थोड़ा कम लीजिए, ठीक है। एंड किसी स्टूडेंट का लक इतना ज़्यादा खराब रहा कि उसका प्रैक्टिकल में फाइव आया है, फिर तो उसको थ्योरी में ट्वेंटी एट लाना ही होगा Compartment exam का, ठीक है। तो इतना ज़्यादा लक किसी का खराब नहीं हो सकता है। टीचर जो है वो टेन टू फिफ्टीन मार्क्स का प्रैक्टिकल में देते हैं, ठीक है। तो मैक्सिमम आप सभी को कितने स्कोर करने होंगे? मैक्सिमम मैक्सिमम अगर आपके 18 मार्क्स भी आ जाते हैं तो आप अपने Compartment exam में आराम से क्लियर कर लोगे, तो टेंशन मत लीजिए, ठीक है। अब बात करते हैं class 12 का। तो class 12 को देखिए फ्रेंड्स, उनके थ्योरी एंड प्रैक्टिकल का अलग अलग थर्टी थ्री परसेंट स्कोर करना होता है। अभी तक आप सभी को पता होगा class 12 के स्टूडेंट्स, तो उनको तो उनको थ्योरी एंड प्रैक्टिकल में अलग अलग स्कोर करना होता है। सो यहाँ पे सपोज करते हैं कि आपका पेपर है वो 80 मार्क्स का है, ठीक है, एंड आपको 33% स्कोर करने हैं, तो आपको मिनिमम 27 मार्क्स आने चाहिए, तभी आप अपने सब्जेक्ट में क्लियर कर पाओगे, ठीक है। एंड अगर आपका कोई एग्जाम 70 मार्क्स का हुआ है तो 33% उसका आपको मिनिमम 24 मार्क्स लाने चाहिए, लाने होंगे, ठीक है। सो आई होप फ्रेंड्स आपको इस डिटेल से कुछ हेल्प हो एंड कुछ थोड़ा बहुत आपको रिलैक्स फील हो कि हाँ इतना मार्क्स का मैंने लिखा है तो मेरा इतना कम से कम आ जाएगा। एंड मॉडरेशन पॉलिसी के ऊपर फ्रेंड्स मैं यही कहना चाहूँगी कि मॉडरेशन पॉलिसी लगना ही चाहिए, क्योंकि ये स्टूडेंट्स का फ्यूचर का सवाल है। Hope for the best. I hope आप सभी के सब्जेक्ट, जिस भी सब्जेक्ट में आपका क्वेश्चन हार्ड आए उस सभी में मॉडरेशन लगे, ठीक है।